हाँ जी बच्चों, तो हम यूनिट 2 जिसका आपके एग्जाम में 13 मार्क्स का वेटेज है और चैप्टर नंबर 3 पे अब हम क्वेश्चन नंबर 4 पर आ चुके हैं। तो बच्चे डिमांड में क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, आइए जरा देखते हैं इसको हम। What is the exception of demand. तो बच्चे अगर आप यहां पर देखेंगे एक्सेप्शन ऑफ डिमांड का क्या मीनिंग होता है, इसका मतलब बच्चे होता है वो सिचुएशन जहां पर demand, law of demand applicable ना हो। आपको उन सिचुएशन के बारे में डिस्कस करना है, उन सिचुएशन को डिस्कस करना है जहां पर लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल ना हो। अब बच्चे लॉ ऑफ डिमांड क्या होता है ये ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है, फिर भी अगर इसको हम शॉर्ट में देखें तो बच्चे किसी भी कमोडिटी की जब प्राइस इंक्रीज होती है, उसकी जब कीमत बढ़ जाती है, प्राइस जब इंक्रीज होती है, तो एज अ कंज्यूमर हम कैसे बिहेव करते हैं, उसकी डिमांड को कम कर देते हैं। और प्राइस जैसे ही डिक्रीज होती है तो डिमांड फिर बढ़ जाती है। तो दोबारा समझिएगा, जैसे ही कमोडिटी की प्राइस इंक्रीज होगी तो एज अ कंज्यूमर क्या करेंगे, डिमांड को डिक्रीज कर देते हैं। और जैसे ही प्राइस डिक्रीज होगी तो डिमांड क्या कर देंगे, इंक्रीज कर देंगे। तो आप ऑब्जर्व कर रहे हैं प्राइस जिस डायरेक्शन में जा रहा है डिमांड उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है। प्राइस जिस डायरेक्शन में जा रहा है डिमांड उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है। अगर प्राइस इंक्रीज हो रही है तो डिमांड डिक्रीज हो रही है, और प्राइस डिक्रीज हो रही है तो डिमांड इंक्रीज हो रही है। तो प्राइस और डिमांड के बीच में जो ये इनवर्स रिलेशन है, जो कि ऐसा सिर्फ उसके प्राइस में चेंज आने की वजह से ही हो रहा है। कमोडिटी के डिमांड में चेंज होने के बच्चे बहुत सारे रीजंस होते हैं, बहुत सारे रीजंस होते हैं, लेकिन बाकी रीजंस को अभी आप रहने दीजिए, उस पर हम डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, कांस्टेंट है या सेम है। आप ऐसे बोल सकते हैं किसी कमोडिटी के खुद के प्राइस में चेंज आने से जब उसके डिमांड में चेंज आता है तो वो रिलेशन अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो वो इनवर्स रिलेशन होता है। जब प्राइस इंक्रीज होती है डिमांड डिक्रीज, और जब प्राइस डिक्रीज होती है डिमांड इंक्रीज। इस इनवर्स रिलेशन को हम क्या कहते हैं, लॉ ऑफ डिमांड कहते हैं। तो क्या कह रहा है बच्चे, what is the exception of law of demand या डिमांड, कि ऐसा कौन कौन सी सिचुएशन है जहां पर लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है। जनरली लॉ ऑफ डिमांड आप समझ गए हैं कि प्राइस बढ़ता है तो डिमांड कम होना चाहिए और प्राइस कम होता है तो डिमांड बढ़ना चाहिए, लेकिन उस सिचुएशन को डिस्कस कीजिए जहां पर यह लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है। तो बच्चे सिचुएशन नंबर फर्स्ट क्या है, इंफीरियर गुड्स और गिफन गुड्स। तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि इंफीरियर गुड्स और गिफन, इंफीरियर गुड्स और गिफन गुड्स, बच्चे इंफीरियर गुड्स और गिफन गुड्स के केस में लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है। तो आपके माइंड में यही आया होगा कि सर ये इंफीरियर गुड्स क्या है, ये गिफन गुड्स क्या है। तो बच्चे वो गुड्स जो कि बहुत ही लो क्वालिटी की होती हैं, जिसको कंज्यूम करना, जो हम अपनी इच्छा से कंज्यूम नहीं करते हैं, जो हमारी मजबूरी से हम उसको कंजम्पशन करना पड़ता है, बहुत ही लो क्वालिटी की गुड्स आप कंज्यूम कर रहे हैं अगर, तो उस लो क्वालिटी की गुड्स को हम क्या कहते हैं, इंफीरियर गुड्स और गिफन गुड्स। बेसिकली कई बार तो कोई गुड्स लो क्वालिटी की है या नहीं है, ये कई बार कंज्यूमर के इनकम पे डिपेंड करता है, कंज्यूमर उसे कैसे ट्रीट करता है। बट अभी आप सिंपल वे में ये समझिए, जो बहुत लो क्वालिटी की चीजें होंगी अगर आप उसका कंजम्पशन कर रहे हैं तो वो क्या है आपके लिए, वो आपके लिए इंफीरियर गुड्स है और आपके लिए गिफन गुड्स है। जनरली ऐसा होता है कि जो बिलो दी पॉवर्टी लाइन है, जो पॉवर्टी लाइन से बिलो हैं, जो किसी तरीके से बस सरवाइव करने के लिए अपना गुजारा कर रहे हैं, क्योंकि इनकम लेवल काफी लो है, तो इस तरीके के, अ, जो हमारे कुछ लोग हैं, ये जिस तरीके के गुड्स का कंजम्पशन करते हैं या इनको करना पड़ता है, वो इंफीरियर और गिफन गुड्स होता है, बहुत लो क्वालिटी के गुड्स का कंजम्पशन करना पड़ जाता है। तो बच्चे आप बताइए, अगर आपको इंफीरियर गुड्स और गिफन गुड्स का कंजम्पशन कर रहे हैं तो इसमें क्या आपकी इच्छा होगी या आपकी मजबूरी होगी? तो इसमें आपके, इसमें बच्चे आपके, इसमें क्या होगी आपके, इसमें आपकी मजबूरी होगी। क्लियर है? तो बच्चे कभी भी कोई भी इंफीरियर गुड्स और गिफन गुड्स क्या होता है, जो बहुत लो क्वालिटी की गुड्स होती हैं, जिसका कंजम्पशन करना हमारे लिए क्या है, हमारे लिए एक मजबूरी है। जिसका कंजम्पशन करना क्या है हमारे लिए एक मजबूरी है, जो काफी लो क्वालिटी की चीजों का कंजम्पशन कर रहे हैं क्योंकि हमारी इनकम काफी कम है, इसे हम इंफीरियर गुड्स कहते हैं। अब बच्चे इंफीरियर गुड्स के अंदर अगर एग्जांपल आप पूछें तो जैसे मान लीजिए बाजरे की रोटी का कंजम्पशन कर रहे हैं आप, बाजरे की चपाती कंजम्पशन कर रहे हैं, आपको पता है जो वीट अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, गेहूँ अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो वो बाजरे, बाजरा सस्ता आता है वीट से, तो वो बाजरे की रोटी का कंजम्पशन करते हैं। जो बहुत ही पुअर क्लास के लोग हैं वो अपने आज के टाइम पर भी इस तरीके से अपना गुजारा करते हैं लोग। तो वो जो बाजरा या फिर ज्वार, इस तरीके की जो चीजें हैं, ये आपके लिए क्या हो गई, ये आप इंफीरियर या फिर गिफन गुड्स हो गई, क्योंकि इनकम लेवल बहुत कम होने की वजह से आप बहुत ही लो क्वालिटी की गुड्स का कंजम्पशन कर रहे हैं।
क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? तो एक बात और अपने माइंड में स्टोर कर लीजिए कि इस तरह के गुड्स का कंजम्पशन हमारे लिए सिर्फ एक मजबूरी होती है कि हम इसका कंजम्पशन कर रहे हैं, लेकिन हर इंसान यही चाहता है, हर कंज्यूमर यही चाहता है कि उसको एक अच्छी क्वालिटी का गुड्स का कंजम्पशन करने को मिले, उसको एक हाई क्वालिटी का गुड्स का कंजम्पशन करने के लिए मिले। तो हाई क्वालिटी के गुड्स का कंजम्पशन या फिर आप कह लें अच्छी क्वालिटी के गुड्स का कंजम्पशन करने के लिए यह जरूरी है कि उसके इनकम लेवल अच्छा हो। क्लियर है बच्चे? लेकिन अभी क्या कर सकते हैं, अभी अगर बिलो दी पॉवर्टी लाइन है हम, तो हमें अपने आप को सर्वाइव करवाने के लिए किसी तरीके से हम गिफन गुड्स पे ही डिपेंड करते हैं और गिफन गुड्स का कंजम्पशन कर रहे हैं। तो बच्चे क्या कह रहा है आपसे कि गिफन गुड्स एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है। इट मींस गिफन गुड्स के प्राइस अगर इंक्रीज हो जाएँ तो उसकी डिमांड डिक्रीज नहीं होगी, और प्राइस डिक्रीज हो जाए तो डिमांड इंक्रीज नहीं होगी। यहाँ लो डिमांड काम नहीं करता है। आप सोचेंगे सर क्यों काम नहीं करता है, एग्जाम्पल लीजिए, समझिए बच्चे। देखिए दो तरीके की इनकम होती है, एक तो आपकी मनी इनकम होती है, एक रियल इनकम होती है। मनी इनकम क्या होती है और रियल इनकम क्या होती है, इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। आप फिफ्टी रुपीज पॉकेट में लेकर के मार्केट में एप्पल परचेज करने गए, तो पॉकेट में फिफ्टी रुपीज है, ये आपकी मनी इनकम है। मार्केट में अब क्या हो गया, अब वन केजी पहले रेट था फिफ्टी रुपीज पर केजी था, फिफ्टी रुपीज लेकर के गए मार्केट में, तो फिफ्टी रुपीज क्या आपका मनी इनकम है। पर जब मार्केट में पहुँचे पता करा तो पता लगा वो ट्वेंटी फाइव रुपीज पर केजी हो गया। तो अब उसी फिफ्टी रुपीज में अब आप ज्यादा क्वांटिटी बाय कर सकते हैं, परचेसिंग पावर बढ़ गई आपकी। अब आप टू केजी परचेस कर सकते हो फिफ्टी रुपीज पे। तो जो परचेसिंग पावर है इसको हम क्या कहते हैं, रियल इनकम। क्लियर है बच्चे? और यही अगर एप्पल के प्राइस इंक्रीज हो जाते तो आपकी परचेसिंग पावर कम हो जाती, अब आप वन केजी उसको परचेस नहीं कर पाते उस रेट पे, तो आपकी रियल इनकम क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो एक मनी इनकम होता है जो पैसा आप पे है, और एक आपके रियल इनकम होती है जो परचेसिंग पावर है। तो बच्चे आपको ही पता है कि गिफन गुड्स पे रहना मेरी मजबूरी है। हमेशा हर कंज्यूमर यही चाहेगा उसको इंफीरियर या सुपीरियर गुड्स मिले, जो अच्छी क्वालिटी की गुड्स होती हैं। और कभी भी जिंदगी में अगर मौका मिल जाए हमें इसको सेक्रीफाइस करने का, किसको, गिफन गुड्स को सेक्रीफाइस करने का और इंफीरियर गुड्स का कंजम्पशन करने का, उस मौके को कभी छोड़ेंगे नहीं हम लाइफ में। सपना है कि भैया हम सुपीरियर गुड्स का कंजम्पशन करें, क्योंकि मजबूरी में हम गिफन गुड्स का कंजम्पशन कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल गिफन गुड्स के प्राइस फॉल हो जाते हैं, गिफन गुड्स के जो है प्राइस वो क्या हो जाते हैं, फॉल हो जाते हैं। मैं वन केजी लेने गया, मेरी बात समझिएगा, मेरे पास में, समझिए इस चीज को, मेरे पास में ट्वेंटी रुपीज है। क्लियर है बच्चे? एग्जाम्पल समझते हैं। ट्वेंटी रुपीज है और जो बाजरा है बाजरा बीस रुपए पर केजी है, फॉर एग्जांपल मैं बीस रुपए का वन केजी बाजरा लेने के लिए मार्केट में गया, और जब मार्केट में गया तो मुझे पता लगा बाजरा जो है एक्चुअल में इसकी जो प्राइस है वो डिक्रीज हो गई है और अब मार्केट में बाजरा दस रुपए का है। तो अगर अब मैं वन केजी परचेज करूँगा बाजरा तो मुझे कितने पे करने पड़ेंगे? मेरी नीड वन केजी का था अपने आप को सरवाइव करवाने के लिए पूरे दिन के लिए, मुझे वन केजी की नीड थी, उस हिसाब से मैं चपाती कंजम्पशन करता हूँ, मुझे इतनी कैलोरी की नीड है तो मुझे वन केजी चाहिए। तो बाजरा आप दस रुपए पर केजी हो गया, तो अगर आप बाजरा वन केजी बाय करेंगे तो कितने रहेंगे आपके पास में? दस रुपए। तो बीस रुपए में से कितने बच गए? परचेसिंग पावर तो बढ़ गई। आप बाजरा को आप दो किलो ले सकते हैं, मैं मानता हूँ, लेकिन आप दो किलो लेंगे नहीं, नहीं लेंगे दो किलो आप। क्यों नहीं लेंगे दो किलो आप? क्योंकि अब बाजरा दस रुपए का हो गया। अगर आप सोचते हैं दस रुपए मेरे बच जाएँगे तो दस रुपए में मैं बाजरा ही क्यों लूँ? सपना होता है ना कि सुपीरियर गुड्स की तरफ जाएँ। तो दस रुपए बच गए, एक किलो आ तो गया, थोड़ा दस रुपए बच गए तो थोड़ा सुपीरियर की तरफ आगे बढ़ते हैं। आप वीट लेने जाओगे, जब आप टेन रुपीज वीट पर आप एक्सपेंड कर दोगे, कुछ क्वांटिटी आपको वीट की मिलेगी। तो आपको जब वीट की कुछ क्वांटिटी मिल ही रही है तो फिर आप बाजरा पूरा वन केजी क्यों ले रहे हो? सोचिए पहले आप, आपको वन केजी की नीड है, तो अगर आप पे दस रुपए बचा उससे आप वीट पे उसका एक्सपेंडिचर करेंगे, उसका एक्सपेंड करेंगे तो वीट की कुछ क्वांटिटी जरूर आएगी। जब वीट की कुछ क्वांटिटी आपको मिल रही है तो क्या बाजरा की वन केजी की नीड है आपको? नहीं है नीड आपको। तो बाजरा क्या करोगे, बाजरा की क्वांटिटी कम करोगे और थोड़ा सा वो पैसा जो बचेगा और उसको वीट पे आप शिफ्ट कर दोगे, और मिला जुला करके बाजरा और वीट अब आप सुपीरियर गुड्स की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, तो आपका वीट लेने की आपकी इच्छा है, इसकी वजह से बाजरे के प्राइस फॉल होने के बाद भी आपने इसकी डिमांड नहीं बढ़ाई क्योंकि आप इसको मजबूरी में कंजम्पशन कर रहे थे। आप शिफ्ट हो गए सुपीरियर गुड्स की तरफ, और सुपीरियर गुड्स से आपके नीड्स, फिर आप कहेंगे सर पहले क्यों नहीं हो रहा था, फिर पहले बाजरा क्यों ये कंजम्पशन कर रहा था, जब इसको अब ये शिफ्ट हो रहा है, अब दस रुपए में शिफ्ट हो रहा है, पहले क्यों नहीं हुआ? बच्चे पहले बीस रुपए में वन केजी वीट नहीं बाय कर सकता था, वो सुपीरियर गुड्स था, उसकी नीड्स पूरी नहीं होती थी। अब टेन रुपीज में वन केजी बाजरा भी इसको मिल जाएगा और ये टेन रुपीज बच गया, अब ये शिफ्ट हो जाएगा। अब जब शिफ्ट हो जाएगा तो थोड़ा सा बाजरा कम ही कर लेगा, वहाँ से कुछ तो आएगा, दो सौ ग्राम ढाई सौ ग्राम कुछ तो लेगा वो दस रुपए में वीट का। तो वन केजी पूरा पूरा लेगा और दो ढाई सौ ग्राम वो लेगा, तो इतना तो कंजम्पशन नहीं कर पाएगा, उसकी नीड तो वन केजी की है। तो बाजरा क्या करेगा, थोड़ी क्वांटिटी कम कर देगा, उसको थोड़ा वीट ही बढ़ा लेगा। तो बेसिकली क्या हुआ, बाजरा की प्राइस अगर फॉल हुई तो बाजरा की जो डिमांड है ये इंक्रीज नहीं हुई। क्यों? क्योंकि बाजरा की प्राइस फॉल हुई तो जो बचे हुए पैसे थे, जो सरप्लस था, कंज्यूमर शिफ्ट कहां हो गया? कंज्यूमर शिफ्ट हो गया सुपीरियर गुड्स की तरफ, और सुपीरियर गुड्स और बाजरा वन केजी लेगा, सुपीरियर गुड्स की तरफ शिफ्ट होगा, तो सुपीरियर गुड्स की कुछ क्वांटिटी आएगी, तो फिर बाजरा की पूरी उतनी क्वांटिटी की नीड नहीं है, बाजरे की क्वांटिटी कम कर देगा, और वैसे भी उसके लिए मजबूरी थी बाजरा कंजम्पशन करना। तो अब बाजरा की डिमांड बढ़ी नहीं, बल्कि बाजरा की डिमांड और वन केजी और आपका टेन रुपीज कहीं और शिफ्ट करा, तो अब आपके पूरे वन केजी की नीड नहीं है, कम की नीड है, तो आपने इसकी डिमांड क्या करा और कम कर दिया। तो देखिए प्राइस फॉल हुआ बाजरे का, तो बाजरे की डिमांड क्या हुई, डिक्रीज हुई। समझ रहे हैं इन चीज को? क्लियर है बच्चे, कोई डाउट? क्लियर है? तो यहां पर आप देखें इस चीज को जरा अच्छे से बच्चे, अच्छे से आप समझ रहे हैं ना। तो यहां पर आप देखें कि बाजरे की प्राइस फॉल हुई तो डिमांड भी फॉल हुई। अगर प्राइस इंक्रीज हो जाए, तीस रुपए किलो बाजरा हो जाए, अब लो सर, अब तीस रुपए किलो बाजरा हो गया, पहले वन केजी में ले रहा था, अब ऊपर से और महंगा भी हो गया, तो अब मैं जो थोड़ा बहुत पैसे कहीं और खर्च कर रहा था ना, क्योंकि भैया ये तो बड़ी मेरे लिए नेसेसरी चीज हो गई है वन केजी लेना। अब ट्वेंटी रुपीज में तो मैं वन केजी नहीं ले पाऊंगा, थर्टी रुपीज पर केजी हो गया। पहले ये चीज क्लियर है आपको कि प्राइस फॉल हुई तो डिमांड भी डिक्रीज हो गई। तो यहां पर कहां है law of demand? Law of demand तो कहता है प्राइस डिक्रीज होती है तो डिमांड इंक्रीज होती है, बट यहां प्राइस डिक्रीज हुई तो डिमांड भी डिक्रीज हो गई। तो गिफन गुड्स के केस में लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है, इसलिए इसको exception of law of demand भी कहते हैं इंफीरियर गुड्स। चलिए प्राइस इंक्रीज करके देखते हैं। तो बीस रुपए से तीस रुपए पर केजी प्राइस हो गया। क्लियर है बच्चे? तो ट्वेंटी रुपीज से थर्टी रुपीज पर केजी यहां पर हमारे पास में प्राइस अगर हो जाए ट्वेंटी रुपीज से, तो अब मैं वन केजी बाजरा परचेस नहीं कर पाऊंगा बीस रुपए में, थोड़े और पैसे लगाने पड़ेंगे। पैसे कहां से लाऊंगा? थोड़ा बहुत कहीं और कुछ भी कंजम्पशन कर रहा था साथ में, तो वो पैसा मुझे यहां शिफ्ट करना पड़ेगा एक किलो लेने के लिए। पैसा शिफ्ट करूंगा ना तो मैं फिर दूसरे गुड्स को लेने लायक मेरा पैसा जो भी थोड़ा बहुत है वो बचेगा नहीं। मैं, मैं मान लीजिए मैं वन केजी अगर मैं बाजरा कंजम्पशन कर रहा था और थोड़ा सा मैं हाफ केजी मैं वीट भी ले लिया करता था, या हाफ केजी मैं राइस ले लिया करता था, बाजरे की रोटी बना लेंगे और राइस हाफ केजी, ये मेरा था शेड्यूल। बट क्या हुआ, बाजरा महंगा हो गया, अब राइस तो थोड़ा सुपीरियर गुड्स में आ जाता है, तो मैं तो बच्चे जैसे ही बाजरे की प्राइस बढ़ जाए, ट्वेंटी रुपीज से थर्टी रुपीज हो जाए, और उसका क्या बजट था कि वन केजी बाजरा कंज्यूम करेगा and half KG rice consume करेगा, उसने अपना ये बनाया हुआ था। लेकिन जैसे ही बाजरा ट्वेंटी से थर्टी रुपीज हो जाएगा तो ऐसा तो है नहीं कि वो राइस की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। उसका बजट इतना अगर पहले होता तो बाजरा वैसे भी कंज्यूम नहीं करता, बाजरा तो उसको मजबूरन कंजम्पशन करना पड़ रहा है क्योंकि उसकी इनकम नहीं है, और उसको इतनी ही इनकम होती कि वो राइस पे शिफ्ट हो जाए या वीट पे शिफ्ट हो जाए तो वो पहले ही शिफ्ट हो जाता, फिर इसका कंजम्पशन वो करता भी नहीं। तो अब बाजरा का प्राइस जो है इंक्रीज हो गया है, तो अब ऐसा नहीं कि उस अब बाजरा को वो वन केजी परचेज नहीं कर सकता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि दूसरी तरफ वो शिफ्ट हो जाएगा क्योंकि उसका बजट नहीं है कहीं और शिफ्ट होने का। अगर होता तो वो पहले ही शिफ्ट हो जाता, वो गिफन गुड्स का कंजम्पशन नहीं करता। तो अब क्या करेगा वो, उसको तो वन केजी अपनी नीड को तो पूरा करना ही है। तो जो राइस वाला जो पैसा, क्योंकि अब राइस पे शिफ्ट होगा नहीं, राइस तो वो हाफ केजी लेगा, बाजरा का पैसा भी राइस पे लगा लेगा तो उसकी उतनी नीड पूरी नहीं हो पाएगी जितनी कि उसका कंजम्पशन है। तो राइस का पैसा बाजरा पे शिफ्ट करेगा, और जब राइस का पैसा बाजरा पे शिफ्ट करेगा वन केजी लेने के लिए, तो बाकी वो राइस लेने लायक उसका बजट बचेगा नहीं, तो सारा पैसा वो बाजरा में ही मिला देगा। तो बाजरा का ऑल ओवर डिमांड क्वांटिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर आप यही देखिए कि जैसी प्राइस इंक्रीज होती है बाजरे की, तो बाजरे को सेक्रीफाइस करके शिफ्ट तो नहीं हो सकते कहीं और, हमारा इतना बजट है नहीं कि हम सुपीरियर गुड्स की तरफ चले जाएं। क्लियर है? तो और क्या होगा, दूसरे गुड्स का हम इस पे बजट ट्रांसफर करेंगे और दूसरे गुड्स लेने के लायक पैसा बचेगा भी नहीं हमारे पास में, तो सारा बजट वहां ट्रांसफर हो जाएगा और इसकी डिमांड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ये बात क्लियर हुई बच्चे? तो देखिए लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है। लॉ ऑफ डिमांड कहता है बच्चे, लॉ ऑफ डिमांड, तो लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है, वो कहता है कि प्राइस अगर इंक्रीज होगी तो डिमांड डिक्रीज होगी, और प्राइस अगर डिक्रीज होगी तो डिमांड इंक्रीज होगी। तो प्राइस और डिमांड में इनवर्स रिलेशन होता है कमोडिटी में। लेकिन एक्सेप्शन मतलब वो केस जहां पर लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है, वो केस कौन सा हो गया आपका, गिफन गुड्स। क्योंकि गिफन गुड्स की प्राइस फॉल हो रही है तो कंज्यूमर क्यों उसकी ज्यादा क्वांटिटी लेगा जब उसकी नीड्स फुलफिल हो रही है, तो वो सुपीरियर की तरफ जाएगा, और जब सुपीरियर की तरफ जाएगा तो यहाँ जो बजट बचेगा उसका, तो उसकी फिर इतनी क्वांटिटी की नीड है नहीं, जब वो भी कंजम्पशन कर रहा है तो उसकी नीड क्वांटिटी कम कर देगा। तो प्राइस फॉल हुई, डिमांड कम हुई। जब प्राइस बढ़े तो दूसरी तरफ मैं शिफ्ट तो हो नहीं सकता, मेरे पास इतना बजट होता तो मैं पहले शिफ्ट हो जाता, दूसरे का पैसा यहाँ शिफ्ट करूंगा, इसकी डिमांड बढ़ जाएगी। तो प्राइस डिक्रीज तो डिमांड डिक्रीज, प्राइस इंक्रीज तो डिमांड इंक्रीज। तो यहाँ प्राइस और डिमांड में पॉजिटिव रिलेशन है, जबकि लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है, प्राइस और डिमांड में इनवर्स रिलेशन होता है। बट ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, प्राइस और डिमांड में पॉजिटिव रिलेशन। तो ये बच्चे क्या है, ये exception of law of demand है, ये गिफन गुड्स। क्लियर है बच्चे?
तो आइए बच्चे, अब आइए इसकी थ्योरी पे आइए जरा। इंफीरियर गुड्स और Giffen goods in case of certain goods says jowar and bajra, एक एग्जांपल है इंफीरियर गिफन गुड्स का। When their price, their price fall, their demand not rise. अगर इसकी प्राइस गिरती है ना बाजरे की, तो इसकी डिमांड बढ़ेगी नहीं, not rise, because consumer divert their extra purchasing power to purchasing of superior goods. अगर आपको मैंने पहले ही क्लियर करा है कि इंफीरियर गुड्स और गिफन गुड्स को कंज्यूम करना हमारी मजबूरी है क्योंकि हमारी इनकम वो नहीं है, लेकिन जैसे इनकी प्राइस फॉल होती है तो कंज्यूमर तो उसको उतनी क्वांटिटी ले पाएगा, लेकिन जो एक्स्ट्रा परचेसिंग पावर है इसको डाइवर्ट कर देगा कहां पर, सुपीरियर गुड्स की तरफ। तो वहां से भी कुछ क्वांटिटी आएगी, तो फिर इसकी इतनी क्वांटिटी की नीड नहीं है, इसकी क्वांटिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो गिफन गुड्स की क्वांटिटी क्या हुई, कम होगी फाइनली जब इसकी प्राइस फॉल हुई तब। तो कह रहा है इंफीरियर गुड्स और Giffen goods in case of certain goods says jowar and bajra, when their prices fall their demand not rise because consumer divert their extra purchasing power to purchase of superior goods से wheat और rice पे वो शिफ्ट कर देगा। As a result, as a result demand for such inferior goods whose price has fallen. बच्चे एज अ रिजल्ट क्या आएगा? As a result demand for such inferior goods whose price has fallen, inferior goods जिसकी प्राइस कम हुई और उसकी डिमांड भी क्या हुई, कम हो गई। तो Giffen goods are special category of inferior goods which price effect is positive. तो यहां देख रहे हैं प्राइस इफेक्ट पॉजिटिव है, प्राइस डिक्रीज हुई तो इनकी डिमांड भी डिक्रीज हुई, और प्राइस इंक्रीज होगी तो डिमांड भी इंक्रीज होगी। तो प्राइस इफेक्ट क्या है, पॉजिटिव है। तो कह रहा है Giffen goods are special category of inferior goods whose price effect is positive, whose demand fall a fall in their price and rise with increase in their price. इसकी डिमांड उसकी प्राइस में कम होने से कम हो जाती है और प्राइस बढ़ने से बढ़ जाती है। तो ये यहां पर पॉजिटिव आपका प्राइस इफेक्ट पॉजिटिव रहेगा। तो ये हमने थ्योरी पढ़ लिया है। तो इंफीरियर गुड्स और गिफन गुड्स ये एक एक्सेप्शन है लॉ ऑफ डिमांड का, जहां लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है। अब बच्चे सेकंड पॉइंट की तरफ आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बच्चों, exceptions of demand question number 4 पे ही, जहां पर आपको उन सिचुएशन को डिस्कस करना है जहां पर लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है। लॉ ऑफ डिमांड मींस जब किसी भी कमोडिटी की अपनी खुद की प्राइस इंक्रीज हो तो उसकी डिमांड डिक्रीज हो जाती है, और जब उसकी प्राइस डिक्रीज हो तो डिमांड इंक्रीज हो जा-, हो जाती है। तो किसी भी कमोडिटी के उसके प्राइस और उसके डिमांड में इनवर्स रिलेशन होता है।
तो ये लॉ ऑफ डिमांड जिन सिचुएशन में एप्लीकेबल नहीं होता उसे एक्सेप्शन ऑफ डिमांड कहते हैं। तो उसके हम पॉइंट नंबर टू पर आ चुके हैं जहां पर लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होगा। तो बच्चे पॉइंट नंबर टू क्या कहता है, स्टेटस सिंबल गुड्स। तो बच्चे जो स्टेटस सिंबल गुड्स होते हैं ना, यहां पर लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होते हैं, क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड तो ये कहता है कि अगर इसकी प्राइस बढ़ेगी तो डिमांड कम हो जाएगी और प्राइस कम होगी तो डिमांड बढ़ जाएगी। ये कहता है लॉ ऑफ डिमांड। कहता है इसके प्राइस और इसकी डिमांड में इनवर्स रिलेशन होगा, ये कहता है लॉ ऑफ डिमांड। लेकिन जो स्टेटस सिंबल गुड्स होते हैं ना, वहां पर लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है। जो बच्चे स्टेटस सिंबल गुड्स कैसे गुड्स होते हैं, LIKE डायमंड, अगर मैं बात करूं तो आईफोन, ये सारी चीजें क्या है, ये स्टेटस सिंबल गुड्स हैं, स्टेटस को रिप्रेजेंट करने के लिए। महंगी महंगी कार, फरारी, जैगवार, ये सारी चीजें क्या है, ये स्टेटस सिंबल गुड्स हैं। तो स्टेटस सिंबल गुड्स क्या होता है, ये लोग अपने स्टेट या अपने नीड्स के, नीड्स होती है बट सिर्फ नीड्स के लिए ही नहीं बाय करते हैं, बल्कि अपने स्टेटस को रिफ्लेक्ट करने के लिए भी इसको बाय करते हैं। फॉर एग्जांपल एक मोबाइल फोन, मोबाइल फोन की तो नीड इतनी है कि आप उसे कॉल कर लें या टेक्स्ट कर दें, मैसेज कर दें, व्हाट्सएप कर दें, ये कुछ नीड्स होती हैं। लेकिन हम आईफोन लेते हैं, थोड़ी सी और बेटर क्वालिटी और इंप्रूव हो जाती है उसमें, लेकिन हमें पे काफी ज्यादा करना पड़ जाता है उसके लिए। बट फिर भी हमारा शौक है कि मेरे पास में ना आईफोन हो, मैकबुक हो, एप्पल हो। तो ये सारी चीजें क्या है, ये स्टेटस सिंबल गुड्स बन चुकी हैं आज के डेट में, एक ब्रांड बन चुकी है, स्टेटस सिंबल गुड्स बन चुकी है। तो इसकी प्राइस जितनी ज्यादा बढ़ती है ना, तो लोगों के लिए उसके स्टेटस को रिप्रेजेंट करने के लिए उतनी अच्छी चीज होती है, तो लोग इसको उतना ही इंटरेस्टेड लेते हैं इसको बाय करने में। अगर वही आईफोन नॉर्मल फोन के रेट पे मिले तो जो स्टेटस सिंबॉलिक गुड्स लोग हैं वो मे बी थोड़ा सा इससे एक्सपेंसिव प्रेफर करना पसंद करेंगे, क्योंकि उसको अपना स्टेटस को रिप्रेजेंट करना है। अगर चलिए आपको कोई फोन ऑफर हो जाए दो हजार रुपए में, टू थाउजेंड रुपीज में स्मार्टफोन, आप और कोई कंपनी का, आपके सारे काम उसमें से हो रहे हैं, आप लेने से मना कर दोगे, कहोगे कि लोग इसका मजाक बनाएंगे या फिर मैं नहीं लूंगा, तो लोग मजाक बनाएंगे। आप अपने नीड्स को नहीं देख रहे हो, आप अपने स्टेटस को देख रहे हो। तो इसलिए कुछ गुड्स ऐसी होती है जो हमारे स्टेटस को रिप्रेजेंट करती है, लोग अपने स्टेटस को रिफ्लेक्ट करने के लिए लेती हैं। अगर इनकी प्राइस बढ़ रही है, बढ़ रही है डायमंड वगैरह की, तो लोग और इंटरेस्टेड जो उस लेवल के लोग होते हैं वो उसकी डिमांड को करते हैं। और प्राइस जब कम होने लग जाती है, सस्ती हो जाती है, तो लोग फिर उसकी डिमांड से पीछे हट जाते हैं, क्योंकि फिर ये उनके स्टेटस को रिप्रेजेंट नहीं करता है। तो ऐसे ही मैंने एक एग्जांपल लिया है स्टेटस सिंबल गुड्स, जो कि आपके स्टेटस को रिप्रेजेंट करता है। तो जो जितनी महंगी होगी, आपको लगता है, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि उनका स्टेटस उतने अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट होगा तो उसकी डिमांड करते हैं, और जितनी सस्ती होगी तो लगेगा उनके स्टेटस के लिए सही नहीं है, उसकी डिमांड कम कर देते हैं। तो स्टेटस सिंबॉलिक गुड्स जो होती हैं उसका प्राइस बढ़े तो लोग डिमांड बढ़ाते हैं, और प्राइस कम हो तो लोग डिमांड कम कर देते हैं। तो देखिए प्राइस और डिमांड में पॉजिटिव रिलेशन है, प्राइस इंक्रीज हुआ डिमांड इंक्रीज हुआ, प्राइस डिक्रीज हुआ डिमांड डिक्रीज हुआ। किसका? जो स्टेटस सिंबॉलिक गुड्स है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। तो यहां पर जो स्टेटस सिंबॉलिक गुड्स है बच्चे, इसके प्राइस और इसकी डिमांड के बीच में पॉजिटिव रिलेशंस हैं। तो यहां पर लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है, क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड में जब प्राइस इंक्रीज होता है तो डिमांड डिक्रीज, और जब प्राइस डिक्रीज होता है तो डिमांड इंक्रीज। तो प्राइस और डिमांड के बीच में इनवर्स रिलेशन होता है। क्लियर है बच्चे? लॉ ऑफ डिमांड में, बट स्टेटस सिंबल गुड्स में प्राइस और डिमांड में पॉजिटिव रिलेशन है, इसलिए ये एक्सेप्शन हो गया लॉ ऑफ डिमांड का, यहां पर लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है। तो स्टेटस सिंबल गुड्स क्या कहता है ये पढ़ते हैं। These types of goods are purchased not only because of their needs, value, but because of the status value. The same jewelry when sold at low price sells poorly. अगर किसी ज्वेलरी को बहुत सस्ता मिले तो वो बहुत ही पुअरली सेल होता है, but offered at 5 times the price sell quite well. तो प्राइस तो सेल इसकी थोड़ी बेटर हो जाती है। एंड बच्चे थर्ड है goods expected to become scarce and costly in future. Third point, दो पॉइंट डिस्कस कर चुके हैं हम कि दो सिचुएशन डिस्कस कर चुके हैं जहां लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है। थर्ड सिचुएशन क्या है जरा उसको देखते हैं। गुड्स एक्सपेक्टेड टू स्केयर और कॉस्टली इन फ्यूचर। ऐसे गुड्स जो कि ये उम्मीद किया जा रहा है, एक्सपेक्टेड किया जा रहा है कि फ्यूचर में स्केयर हो जाएगा, अवेलेबल नहीं होगा फ्यूचर में ये, या फिर फ्यूचर में ये एक्सपेंसिव हो जाएगा। अगर ये दो चीजें, ये दो चीजें अगर लग रही है किसी गुड्स के बारे में फ्यूचर में अवेलेबल नहीं होगा, स्केयर मतलब कमी आ जाएगी या फिर प्राइस बढ़ जाएगा, तो हम उसकी डिमांड क्या करते हैं आज की डेट में करने लग जाते हैं, बढ़ा देते हैं डिमांड। इवन उसके प्राइस भी कितने भी इंक्रीज क्यों नहीं हो रही हो तब भी उसकी डिमांड बढ़ा देंगे। एग्जाम्पल लेता हूं मैं, जरा समझिएगा। लॉकडाउन से पहले जब मार्च में लॉकडाउन लगा हमारे यहाँ पे इंडिया में, तो लॉकडाउन से पहले जब जनता कर्फ्यू था तो उससे पहले ही लोगों में, हम लोगों ने, आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने ये भी जरूर किया होगा कि उनको लगा कि फ्यूचर में इसकी स्केरसिटी आ जाएगी फूड वगैरह की, शॉर्टेज आ जाएगी फूड वगैरह की फ्यूचर में, तो लोगों ने क्या करा, उसकी डिमांड को करना प्रेजेंट में ही शुरू कर दिया। हालांकि ऐसा ऐसा फ्यूचर के बस चांसेस थे, जरूरी नहीं फ्यूचर में हो ना हो, पर चांसेस थे, तो लोगों ने डिमांड करना शुरू कर दिया। इवन उसकी प्राइस भी बढ़ रही थी उस समय, प्राइस बढ़ने लगी थी मार्केट में, तो प्राइस बढ़ रही है, डिमांड भी बढ़ रही है, प्राइस बढ़ रही है, डिमांड भी बढ़ रही है, यही हो रहा था मार्केट में। तो कहां है law of demand? Law of demand तो कहता है प्राइस बढ़ता है तो डिमांड कम होता है, बट इस सिचुएशन में जहां एक्सपेक्टेड था फ्यूचर में कि स्केयर हो सकता है, इसकी प्राइस बढ़ सकती है फ्यूचर में, तो करंट में क्या हो रहा था, प्राइस बढ़ रहा था, डिमांड भी बढ़ रहा था, प्राइस बढ़ रहा था, डिमांड भी बढ़ रहा था। तो लॉ ऑफ डिमांड कहां है यहां पर? लॉ ऑफ डिमांड क्या होता है, जब प्राइस इंक्रीज होता है तो डिमांड क्या होता है, डिक्रीज होता है।
यहाँ पे प्राइस इंक्रीज हो रहा है तो डिमांड भी इंक्रीज हो रहा है। न्यूज आती है कल से पेट्रोल इतने महँगे हो जाएँगे, लोग आज ही उसको भरवाना शुरू कर देते हैं। एक बार दो, 2014 में ना एक रूमर्स बिहार में फैला था कि जो नमक है ना, अब उसकी सप्लाई बिहार में बंद हो जाएगी गुजरात से, ऐसा कुछ रूमर अफवाह फैला था। तो बिहार में नमक के रेट बढ़ने लग गया क्योंकि फ्यूचर में इसकी स्केर्सिटी हो जाएगी, और नमक डेढ़ सौ दो सौ रुपए किलो तक पहुँच गया, लेकिन तब भी लोग उसकी डिमांड को बढ़ाए जा रहे हैं, बढ़ाए जा रहे हैं, प्राइस बढ़ रही है, डिमांड बढ़ रही है। तो बच्चे ऐसी कोई भी चीज जो लगे कि फ्यूचर में स्केयर होने वाली है, फ्यूचर में महँगा होने वाला है, तो करंट में इसकी डिमांड बढ़ने लग जाती है, इवन इसकी प्राइस भी बढ़ रही हो तब भी इसकी डिमांड बढ़ते चली जाती है। तो इस तरीके की सिचुएशन में लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होगा, क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड कहता है प्राइस इंक्रीज तो डिमांड डिक्रीज, बट जब फ्यूचर में एक्सपेक्टेड है, लग रहा है कि इसकी प्राइस बढ़ सकती है या शॉर्टेज आ सकती है, स्केयर हो सकती है, तो लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होगा। प्राइस इंक्रीज होगी तब भी इसकी डिमांड इंक्रीज होगी। जैसे यहाँ पर देखिए आप, goods expected to become scarce or costly in future are purchased by the household in increased quantities even when their price are upward. Clear है ना, उनकी प्राइस इवन बढ़ती है तब। अब बच्चे लास्ट पॉइंट है हमारा लॉ ऑफ डिमांड, जो कि ये कहता है कि प्राइस इंक्रीज उस कमोडिटी की प्राइस इंक्रीज तो उसकी डिमांड डिक्रीज, प्राइस डिक्रीज तो डिमांड इंक्रीज, प्राइस और उसकी डिमांड में इनवर्स रिलेशन होता है। ये लॉ ऑफ डिमांड कहता है। ये फोर्थ पॉइंट पर भी एप्लीकेबल नहीं होता है, ये भी एक एक्सेप्शन हो गया। फैशन, बच्चे जो चीज फैशन में चल रही हो ना, जो चीजें फैशन में, कोई सूट, कोई टी शर्ट, कोई पैंट, कोई शूज, कोई स्लीपर, कोई चीज जब फैशन में चल रही हो, ट्रेंड में चल रही हो, तो वहाँ लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है, क्योंकि जो चीज फैशन में है ना उसकी प्राइस बढ़ते चली जाती है और डिमांड भी बढ़ते चली जाती है, प्राइस बढ़ते चली जाती है, डिमांड भी बढ़ते चली जाती है। जबकि लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है, प्राइस इंक्रीज होगा तो डिमांड डिक्रीज होगा। बट फैशन के केस में कहाँ है लॉ ऑफ डिमांड? यहाँ तो प्राइस इंक्रीज हो रहा है तो डिमांड भी इंक्रीज हो रहा है। अगर फैशन में तो भैया लोग लेंगे लेंगे, इवन प्राइस बढ़ेगी तब भी उसकी डिमांड लोग करेंगे करेंगे। समझ रहे हो मेरी बात बच्चे? तो इस केसेस में भी देखिए फैशन के केस में लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है, क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड कहता है प्राइस इंक्रीज होगा तो डिमांड डिक्रीज होगी, पर जब फैशन में कोई चीज है तो उसकी प्राइस अगर इंक्रीज भी हो रही होती है तब भी लोग उसकी डिमांड कर रहे होते हैं। तो यहाँ प्राइस इंक्रीज हो रही है और डिमांड भी इंक्रीज हो रही है। तो क्या कहता है ये, the demand for goods which are in fashion does not fall when their prices increases. Clear है बच्चे, समझ गए? तो ये हमने आज पढ़ा exceptions of law of demand, जहाँ जहाँ पे लॉ ऑफ डिमांड एप्लीकेबल नहीं होता है वहाँ वहाँ पे। ठीक है बच्चे।